नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल जानकारी में आपका स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में गर्भावस्था में होने वाली उल्टियों से बचाव के बारे में बताएंगे। अगर आप जानना चाहते है तो इस वीडियो को ध्यान से अंक तक देखते रहे, येकिन इससे पहले मैं आपको बता दू, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल जानकारी सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसे तुरंट सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले विडियो रोजाना लेकर आते रहते हैं। आधा घंटा बाद पांच ग्राम हराया सूखा धनिया डालकर मसल कर छानकर इस पानी को चार हिस्से में कर लें वा गर्भवती महिला को चार बार में पिलाएं आराम मिलेगा। चार निम्बू का रस निचोड कर छान लीजिए, 50 ग्राम सेंधा नमक डालिए। 125 ग्राम जीरा इस रस में भिगो दे। जब रस बिल्कुल सूख जाए, केवल जीरा रह जाए तो इसे कांच की शीशी में भर कर रख दे, जब भी उल्टी आने को हो थोड़ा सा निकाल कर चबा चबा कर खाले। उल्टी नहीं होगी। किसी भी तरह की उल्टी हो रही हो तो सूखा धनिया या हरा धनिया, कूट पीस कर उसका पानी निचोड कर पांच श्रिंग पांच चमच बार बार पिलाएं। उल्टी रुक सकती है। यह उपाए गर्भवती स्त्रियों के लिए भी कर सकते हैं। चली नहीं होती और खाना जल्दी हजम होता है। झंग झिंशोत छो से क्वाएं। झा Sinneने पांच, की रहीं होता है। झाल झाल